तपस्या की वर्निंग सुनकर विहान ज्यादा परिशान नहीं हुआ लेकिन अब ये सोचकर कि तपस्या रावी के साथ रहने वाली थी और वो विहान के बार में रावी को भड़का सकती थी विहान को थोड़ी चिंता हो रही थी विहान ने एक लंबी सांस लिए और मुढ कर वहां से चला गया थोड़ी देर बाद रावी खिड़की से बाहर बादलों को छूटते हुए देख रही थी उसकी जिंदगी एक रोलर कोस्टर की तरह हो गई थी जो कभी अब तो कभी डाउन होती जा रही थी रावी को समझ नहीं आ रहा था कि वो किस सिचुएशन में फसी हुई है ना ही रावी सिचुएशन से बाहर आ रही थी, ना ही सिचुएशन में रुपा रही थी रावी को ऐसा लग रहा था जैसे सारी दुनिया सिर्फ उसी के पीछे पड़ी हो ये सब सोचते हुए, रावी ने एक लंबी सांस ली, सूरज ने कहा, तो तुम क्या करने वाली हो, रावी ने कहा, कोट के ओडर्स हैं कि मुझे विहान के साथ रहना होगा, और विहान अब धहरादून में रहने वाला है, इसलिए मुझे भी घर लोटना होगा, ये सुनकर तुम्हें इस बात से क्या कोई फरक पढ़ना चाहिए, कि मैं कहा जा रहा हूँ, वैसे भी तुम्हें सिर्फ मेरे साथ रहना है, इसलिए मैं कहीं भी रहूँ, तुम्हें वहाँ चलना ही होगा, ये सुनकर तपस्या ने कुछ नहीं कहा, वैसे भी सूरज ने पहले ही जाद अच्छी यादे नहीं है, हाला कि यहां उसका बच्पन भीता था, पर फिर भी इस जगह ने उसे कई सारे जखम दिये थे, रावी ने एक लंबी सांस ली, सूरज ने रावी के कंदे पर हाद रखते हुए कहा, क्या तुम उदास हो, रावी ने अपने कंदे उचकात पर उसने सच्चाई को एकसेप्ट करने का फैसला किया था, वैसे भी सूरज हमीशा से जानता था कि वो रावी को नहीं पा सकता है, इसलिए उसने कभी अपने दिल में रावी के लिए ज्यादा फीलिंग्स डेवलाप नहीं होने दी थी, पर इतने समय तक रावी के साथ र पर इतना सब करने के लिए, मेरे काले का हुए, ये सुनकर सूरज हसने लगा और उसके साथ रावी भी हसने लगी, पर कोई था जिसे ये स्पेशल और प्यारा मूमिन देखकर चलन हो रही थी, तपस्या अपने हाथ बांद कर उन दोनों को घूर रही थी, तपस्या ने तूरज के हाथों को पकड़ा हुआ था, तपस्या को ऐसा लग रहा था कि वो रावी के हाथों को काड़ दे, सिम्रन जो की तपस्या के साइड में ही खड़ी थी, उसने अंजाने में ही मुस्कुराते हुए गा, सच में सर और माडम की जोड़ी बहुत अच्छी लगती है, पर शायद उन दोनों की किसमत में सातरेना लिखा ही नहीं है, जैसे ही सिम्रन ने अपनी बात खतम की, उसे महसूस हुआ कि कोई उसे बुरी तरह घूर रहा है, सिम्रन ने अपना सेर उठाया और देखा की तपस्या की नजर उस पर ही थी, सिम्रन जल्दी से आगे भड़ी थोड़ी देर बाद सभी लोग धेरादून एरपोर्ट के बाहर थे, रावी ने देखा थोड़ी दूरी पर एक कार खड़ी थी, जिसके सामने दो मिलिटरी सोलजर्स खड़े होए थे, उन सभी ने मिलिटरी यूनिफॉर्म बैना था, और वो किसी की तलाश में थे, एक सो पूशिश करूँगा कि मैं तुमसे मिलने आओ, रावी ने आंसु भरी आखों से सूरच को देखा और हां में सिर हिला दिया, उसके बाद वो सिमरन के साथ आके बढ़ गई, रावी ने पहले ही विहान से बात कर ली थी, और उसे बता दिया था कि सिमरन अड़ने की बेबी आपके साथ काम करके मुझे बहुत खुशी हुई, मैं अड़ने और रावी मैं का ख्याल रखूंगी, आप उनकी चंता मत कीजिए। सर हमें भी घर जाना चाहिए, ये सुनकर सूरज ने हसते हुए का, घर? सूरज ने इस शब्द को इतनी दर्द भरी आवाज में कहा था, कि अभी शेक के दिल में भी दर्द होने लगा था, हाँ सूरज का एक घर था, लेकिन वो घर उस जगह पर था, जहां उसके साथ तपस्या ने सूरज के हाथ को पकड़ा था, और वो सूरज का हाथ हिलाते हुए आगे चल रही थी, तपस्या ने कहा, चलो मैं देखना चाती हूँ तुम्हारे पास और कौन सा घर है, सूरज ने एक लंबी सांस ली, वो भूल गया था कि उसके पास अभी भी एक जोकर है, ये सोचते हुए सूरज अचानक से हसने लगा था, तपस्या ने कन्फ्यूजड होकर सूरज की तरफ देखा, उसे समझ नहीं आ रहा था कि सूरज क्यों हस रहा है, तपस्या ने कहा, तुम्हें हसी किस बात पर आ रही है, सूरज ने कहा, कुछ नहीं मुझे बस एक जोकर क किया और आगे भढ़कर उस कार में बैट गई जहां सूरज के बॉडी गार्ज खड़े थे अभिशेक जो सूरज की बात समझ गया था और वो अपना मूँ दबा कर हस रहा था सूरज ने जब अभिशेक को इस तरह हसते देखा तो उसने अभिशेक को घूर और कहा खबरदार जो तुमने उसे ये बताया कि मैं उसके बारे में बात कर रहा था अभिशेक ने हाम इस सर हिलाया उसे लग रहा था कि उसके सर अभी भी ठीक हो सकते थे शायद तपस्या सूरज की लाइफ में एक एंजल की तरह आई थी दूसरी तरफ जब रावी कार से उतरी तो उसने द हर भड़ते कदम के साथ रावी को विहान के साथ बताय पल याद आ रहे थे रावी को वो पल भी याद आ रहे थे जब उसने विहान से सवाल किया था कि क्या उसने ही ब्लाक बड़फलाई के बेस को बरबाद किया था और विहान ने उसे बताया था कि उसने रावी के साथ क सिर्फ छे महीने विहान के साथ रहना था और वो जल्दी ही इस टास्क को पूरा कर लेगी। ये सोचते होए रावी ने एक लंबी सांस लिया और घर के अंदर दाखिल हो गई। वो घर अभी भी वैसा ही था, वहाँ किसी चीज को बदला नहीं गया था, हाला कि जमीन की टाइल्स को बदल दिया गया था, क्योंकि वहाँ गोली चलानी के निशान थे, जो कि रावी नहीं बनाए थे। रावी ने अपना सिर उठा कर उस कमरे की तरफ देगा, जहां वो और विहान रहते थे। रावी ने साइड में खड़े नौकर से कहा, मेरे लिए गेस्ट रूम रेडी करो, उसने अपना सर छुका कर कहा, सर ने आपके लिए मास्टर बेडरूम तयार करने को कहा था, प्लीज उपपर चलिए, रावी ने अपने दाद पीसे, उसे पता था विहान जरूर कुछ ऐस रावी ने कहा, मैं वहाँ नहीं जाओंगी, मेरे लिए गेस्ट रूम तयार करो, लेकिन उस नौकर ने उदास चेहरा बनाया, वो अपने मालिक के आदेश से बंधा हुआ था, उसने डरते हुए कहा, मैडम प्लीज ऐसा मत कीचे, अगर आप ऐसा करेंगी, तो मेरी नौकर सोने का नाटक करेगा, तो रावी मान जाएगी, और वही हुआ, नौकर ने सोचा कि रावी बहुत ज्यादा दयालू थी, पर उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसके मालिक इस लड़की के साथ क्या कर रहे थे, जिसका एक बच्चा भी था, कमरे में पहुंचने के बाद, समझ रही थी, पर उसने कोई सवाल नहीं किया, वो समझ रही थी कि उन सभी लोगों की लाइफ बहुत ज्यादा कॉंप्लिकेटर थी, इसलिए वो इसमें इंटरफेर नहीं करना चाहती थी, जिसके बाद वो उस कमरे से चली गई, नौकर ने सिमरन को उसका गेस्ट्रूम रावी को नींद नहीं आ रही थी, वो एक तक बिस्तर की तरफ देख रही थी, जहां उसका बेटा सो रहा था, रावी को नहीं पता चला कि अर्णे को देखते हुए उसकी आँख कब लग गई, अगली बार रावी की नींद अर्णे के रोने की आवास से खुली, रावी ब रावी को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, वो कन्फ्यूस्ट होते हुए अल्मारी के पास गई और उसने अल्मारी को खोल दिया, अल्मारी खुलते ही रावी का अदल काम गया, अल्मारी के एक तरफ रावी के कई सारे कपड़े रखे थे, और दूसरी तरफ अर्णे क खेले कुछ कपड़े लेकर अर्णे के पास चले गई, फिर रावी वाश्रूम में गई, रावी ने देखा वहाँ पर भी कई सारे बेबी प्रोड़क्ट रखे थे, रावी को समझ नहीं आ रहा था कि उसका दिल इतना बेचेन क्यों हो रहा है, रावी ने खुद को शान्त तपस्या घूर कर सूरज को देख रही थी, तपस्या ने दुबारा मुड़कर अपने कमरे की तरफ देखा, उसका कमरा सूरज के कमरे से बहुत ज्यादा दूरी पर था, तपस्या ने चिड़ते हुए का, सूरज तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारी कमरे में गुस वो कमरा उस घर के सबसे कोने के हिस्से में था, लोगों को तो पता भी नहीं था कि वहां पर एक कमरा हो सकता है। सूरज ने अभिशेक को घूर कर देगा, उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसका सेकेटरी ऐसी बातें क्यों कर रहा था, लेकिन तपस्या अभिशेक की बात सुनकर बहुत खुश हो गई थी, तपस्या ने उपपर की तरफ दोड़ते हुए कहा, ठीक है अब उस कमरे में मैं तुमने ऐसा क्यों किया, मैं उस लड़की को हैंडल नहीं कर सकता, और नाहीं मुझे उससे बात करने में को इंट्रेस्ट है, तो तुमने उसे मेरे बगल वाले कमने में रुखने को क्यों कहा, अभिशेक ने कुछ नहीं कहा, और एक फोन कॉल का बहाना बना कर वहां से चल रही थी, जहां से अभी भी रोशनी आ रही थी, वीरा की आँखे खाली थी, और उसकी नजर उस खिड़की पर ही थी, वीरा चाहती थी, कि वो उस कमरे में जाकर अपनी बहन को गले लगा ले, लेकिन उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी, पता नहीं क्यों, उन दोनों के बीच बड़ा फासला आ गया था, जिसे वो मिटा नहीं पा रही थे, वीरा को नहीं पता चला कि उसकी आँखों में कब आसु आ गए, पर उसने जल्दी उन आसुओं को आँखों से साफ कर दिया और थीरे से का, मैं चल्द ही तुम्हें अपने साथ ले जाओंगी, रॉय जो वी अगर रावी ने ये सोचा कि मैं उसे घर से ले जाने आई हूँ, तो वो मेरे साथ नहीं आएगी, क्योंकि इस समय उसके लिए अपने बेटे की सेफटी सबसे जरूरी है, और वो अपने बेटे को किसी को नहीं देना चाहती है, पता नहीं रावी ये सब क्यों सोच रही है क्या माँ बनने के बाद ऐसा ही इनसे क्यों फील होता है, रॉय ने वीरा की बात का जवाब नहीं दिया, असल में उसके पास वीरा की इस बात का कोई जवाब भी नहीं था, वो इस तरह की फीलिंग को नहीं समझता था, हाला कि वो वीरा के एमोशन समझ रहा था, कि वीरा क एक सिगरेट निकाली और उसे अपने होटों के वीच रखकर जला लिया वीरा वापस स्मोकिंग करने लगी थी क्योंकि वीरा के पास उसकी बहन नहीं थी जो से बार बार टोके और अब तो रिशी भी ज्यादा समय तक उसके साथ नहीं रहता था इसलिए वीरा का फेवरेट क साथ बिताई हुए पली आदा रहे थे जो उसके लिए बहुत कीमती थे सुभा साथ बचे रावी ने अपने कमरे की बालकनी खोली और बहां खड़े होकर अपने बालों को सुखाने लगी वीरा ने नजरे उठा कर देखा उसकी बहन ने सिंपल येलो कलर की साड़ी पहनी और उसके लंबे बाल उसके कंधे के एक तरफ किरे थे रावी पहले से थोड़ी हेल्दी होगी थी और उसके गाल शावर लेने के कारण थोड़े लाल दिख रहे थे वीरा ने धीरे से कहा रावी पता नहीं कैसे पर रावी को ये एहसास हो गया था कि शायद वीरा आसपास रावी ने उस टावल को साइब में रखा और बालकनी के किनारे पर खड़ी होकर नीचे की तरफ देखने लगी वो विलात तीन मंजिलों में बना था और इस समय रावी उसकी सबसे उची वाली मंजिल पर थी इसलिए वहां से जमीन काफी नीचे दिख रही थी लेकिन रावी को वहां कोई नहीं दिख रहा रावी काफी देर तक किसी को ढूंटी रही उसकी आँखों में बेचेनी साफ देखी जा सकती थी रावी ने कई बार चिला कर वीरा का नाम भी पुकारा पर कोई भी सामने नहीं आया एक हताश भरी सांस लेने के बाद रावी मुडी और अपने कमरे में वापस चली गई रावी के जाने के बाद ही एक बड़े से पेड़ के पीछे से वीरा बहार आए वीरा की आँखों में आशू थे और उसके हाथ मुठी में बंदी थे वीरा मुड़ी और उसने अपनी कार की तरफ जाते हुए कहा हमें चलना चाहिए रॉय काफी उदास था वो वीरा से कुछ कहना चाहता था लेकिन उसके पास ये करनी की अथोरिटी नहीं थी इसलिए वो चुपचाप वीरा के ओर्डर मान कर उसे वहाँ ले गया जहां वीरा जाना चाहती थी थोड़ी देर बाद वीरा उसी म्यूजियम के सामने खड़ी थी ज़ो कुछ समय पहले ब्लास्ट हो चुका था उसे पहले किसी औरत के चलनाने की अवास सुनाई थी जिससे सुनकर वीरा की आँखें खतरनाक हो गई और वो तेज कदमों से अंदर की तरफ चली गई अंदर एक औरत रस्यों से बंदी हुई थी उस औरत के दोनों हाथ एक-एक पिलर से बंदे थे उसके पैरों को भी जमीन पर बान दिया गया था और उसके शरीर पर कई सारी जंजीरों को लपेटा गया था जिससे वो हर पल भारी फील कर रही थी उस औरत ने चलाते हुए कहा हमारे उपरसिं सारी जंजीरों को हटाईए हमें बहुत ज्यादा भारी मैसूस हो रहा है क्या आप सभी ये चाहते हैं कि हम इन जंजीरों के बोच तले दब कर मर जाएं सबसे पहले हमें उस इंसान का नाम बताईए जिसने केट के अगरवाल को किड़नाप करने की हिम्मत की है हम उस इंसान की जान ले लेंगे उसकी हिम्मत कैसे होई हमें हाथ भी लगाने की ये कहते होए केट के अगरवाल की आवाज में गुरूर साफ सुनाई दे रहा था वीरा ने अपने हाथ फोल किये और एक सिगरेट पीते होएगा ये सब मैंने किया है जैसे ही केट के अगरवाल ने वीरा की आवाज सुनी उन्होंने सिर उठाकर उस दिशा में देखा जहां से वो आवाज आई थी और वीरा को देखकर उनका शरीर एक बल के लिए जम गया उन्होंने दाद पीस्ते होईगा हमें उमीद थी कि इस तरह का घिनोना काम आपके लाबा कोई और कर ही नहीं सकता है आप कितनी स्यादा निर्द ही है पता नहीं आपने किस तरह हमारे बेटे को अपने जाल में फसाया हुआ है पड़ना हमारा बेटा आप जैसी लड़की के प्यार में अब इस बात से क्या फरक पड़ता है आपका बेटा पहले ही मेरे प्यार के जाल में फस चुका है और मैंने उसे पूरी तरह कंट्रोल करके रखा है इसलिए आप कुछ नहीं कर सकती वैसे इस समय आपको खुट की चंता करनी चाहिए क्योंकि आप इस हालत में नहीं है कि आप मुझे धंकी दे सके केट की अगरवाल ने दाथ पीस्ते होएगा आप हमसे चाहती क्या है वीरा ने सामने खड़े इंसान को इशारा किया जिसके बाद वो इंसान वीरा के लिए कुरसी ले आया वीरा उस कुरसी पर बैट गई थी केट की अगरवाल देख सकती थी कि वहाँ मौझूद हर एक इंसान जो थोड़ी देर पहले उसे घूर कर देख रहा था और उन सब की आखों में घुस्सा था अब उन सभी लोगों की आखें रिस्पेक से भर चुकी थी उन सभी ने अपना सर नीचे जुकाया हुआ था और एक शब्द भी बोलने की हिम्मद नहीं कर रहे थे केट के अगरवाल बहुत कंफ्यूस्ड थी उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उस जगह पर क्या हो रहा है केट के अगरवाल ने का आप सब इस औरत से क्यूं डर रहे हैं यह हमारा कुछ नहीं बगार सकती आप सब हमें छोड़ तीचे और हमारी बात उस इंसान से करवाईए जिनसे आपको हमें कैट करने के लिए पैसे दिये हैं हम उस इंसान को इतने पैसे देंगे कि वो अपनी पूरी जिन्दगी बिना काम के बिता सकेगा यह सुनकर कुछ लोगों ने तरशी नजरों से केट के अगरवाल को देखा पर उनकी नजरों में मजाग साफ दिखाई दे रहा था ओम ने मू बनाते होए का क्या इस औरत को नहीं पता है उसके सामने बैठी लड़की इस जगह की लीडर है वीरा ने ओम की बात सुन ली थी वीरा ने कहा ओम आगे आओ ओम डरते होए आगे आया उसने कहा सॉरी मैम मैं ऐसा नहीं कहना चाहता था वीरा ने कहा ओम माडम चीफ मिनस्टर को एक्स्प्लेन करो की मैं कौन हूँ वीरा की बात सुनते ही ओम जो इस समें डरा हुआ था अचानक से जोश से भर गया ओम ने थोड़ी तेज अवाज में कहा आपके सामने बैठी लड़की वीरा राजवंच है अंडर वर्ल की सबसे बड़ी ओगनाईजेशन ब्लाक बटरफलाई की फर्स्ट लीडर और आरवी कॉर्पोरेशन की सी-ई-ओ ड्रेस फॉर्मी की फाउंडर और बेस्ट बिजनस वुमन ऑफ दा इयर साथीमस वीरा एशिया के टॉप 10 सबसे रिच और डेंजरिस इंसानों में से एक है केट की अगरवाल मूँ खोल कर वीरा की तरफ देख रही थी उन्हें नहीं बता था कि वीरा अंडर वर्ल्ड फीन है फिर उन्होंने आसपास देखा जिस जगह पर उन्हें बांधा गया था वो उस जगह का important area था जहां बंदे होने के कारण उन्हें उन लोगों की सारी बाते सुनाई देती थी क्या रावी अपने बेचें दिल को सम्हाल पाईगी क्या तपस्या की शरारतें सूरज को रावी के खयाल उसे बाहर ले आएंगी और आखिर कैसे किया वीरा ने केट के अगरवाल को किन्नाप वो लोग अलग-अलग तरह के मिशन की बाते करते थे और मर्डर कॉंट्राक की भी बाते करते थे वहाँ ये बाते भी होती थी कि उन्होंने कंपनी से कितने अमाउंट को जमा कर लिया है और ये बाते भी होती थी कि उन्होंने कितने पैसो को मर्डर कॉंट्राक से हासल किया है केट के अगरवाल इतना तो समझ गई थी कि वहाँ का मालक कोई आम इंसान नहीं है पर उन्होंने नहीं सोचा था कि उस जगह की मालकिन एक चौबिस साल की लड़की होगी केट के गरवाल ने अपने डर को चुपाते हुएगा आप सब जूट के रहे हैं ये लड़की यहां की मालकिन नहीं हो सकती इसने जरूर आप सबको ऐसा कहने के लिए पैसे दिया हुए वीरा उटकर खड़ी हुई उसने सिगरेट को जमीन पर फैका और उसे अपने जूतों से मसलते हुए आगे की तरफ आगे वीरा केट के गरवाल के सामने खड़ी हुई केट के गरवाल ने सामने देखा अब वो पहले की तरह सुंदर और एलिगन नहीं दिख रही थी बलकि वो बहुत ज्यादा अगली दिख रही थी उनकी साड़ी काफी गंदी हो चुकी थी और उनके बाल भी बिखर गए थी साथ ही उनके चेहरे पर जगर जगर चोटके निशान थे केट के अगरवाल ने कभी नहीं सोचा था कि जिस तरह का सुलूख वो बाकी लोगों के साथ करती थी एक दिन ऐसा ही सुलूख उनके साथ भी होगा केट के गरवाल ने भी कई बार लोगों को कैद करके टॉर्चर किया था पर उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन वो भी इसी तरह की कैद का सामना करेंगी वीरा ने केट के गरवाल के सामने अपना फोन दिखाते हुएगा मैं आपको कुछ दिखाना चाती हूँ ये कहते हुए वीरा ने उन्हें वो फुटेज दिखाई जिसमें वीहान और रावी साथ खड़े थे और वीहान अरने के सिर पर हाथ फिर रहा था केट के अगरवाल ने जब वीहान रावी और उस बच्चे को साथ देखा तो उनकी आखे लाल होगे वीरा नहीं जानती थी क्यों कि उनकी आखे गुस्से से लाल थी या फिर आसूं से लेकिन जब उसने केट के अगरवाल के शब्द सुने तो उसका दिल हताशा से भर गया केट के अगरवाल ने का हमारा पोता अभी भी उस बेशरम लड़की के पास है और वीहान उसके साथ क्या कर रहा है हमें छोड़ दो हमें उस लड़की से हमारे पोते को वापस लेना है वो किस तरह हमारे पोते को अपने पास रख सकती है जरूर वीहान उस लड़की से हमारे पोते को लेने गया होगा हमारा बेटा जानता है कि उसे क्या करना है इसलिए तुम ये कभी मत सोचना कि तुम्हारी वेहन हमसे जीत पाई की वीरा ने एक बार केट के अगरवाल की तरफ देखा और फिर अपने फोन में एक वीडियो चालू कर दिया जिसमें जज्ज ने ये फैसला किया था कि वीहान और रावी को एक साथ रहना होगा और अपने बच्चे को सम्हालना होगा वीरा ने उस फोटेज में से कुछ लाइंस हटा दी थी जिसमें जज्ज ने ये कहा था कि अगर छे महीने बाद भी वो दोनों साथ नहीं रह पाए तो बच्चे की कस्टिडी किसे मिलेगी ये अगली सुनवाई में तैह होगा पर जो आधी फोटेज थी उससे सुनकर ही केट के अगरवाल अपना दिमाग हो चुकी थी केट के अगरवाल ने चलाते होईगा वीहान आप ऐसा कैसे कर सकते हैं आप उस पेशरम लड़की के पास वापस कैसे लौट सकते हैं जिसकी बेहन ने हमारी जिंदगी पर बात करती है हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे हम आप सब कुम मार डालेंगे आप हमारी आउलाद कहलाने के लायक नहीं है ये कहते हुए केट के अगरवाल की आखें घुस्से से लाल थी ऐसा लग रहा था कि अगर केट के अगरवाल को अभी कैद नहीं किया गया होता तो शायद वो विहान की जान ही ले लेती वीरा को समझ नहीं आ रहा था कि कीट की अगरवाल सच में एक मा थी या नहीं क्योंकि वो खुद अपने बच्चों को मारनी की बात कर रही थी जहां एक मा अपने बच्चों के लिए अपनी जिंदगी दे सकती थी वहीं केत की अगरवाल अपने बच्चों की जिन्दगी लेना चाहती थी वीरा को ऐसा लग रहा था जैसे केत की अगरवाल एक पत्थर दिल इनसान थी और उसे अपने ही अंशकेले किसी तरह की भावनाए महसूस नहीं होती थी वीरा वैसे भी ऐसे इंसान के मून नहीं लगना चाहती थी जो लोकों की फीलिंग से खेलता हूँ वीरा ने वहाँ से बाहर जाते होगा इस बात से फरक नहीं पड़ता कि आप क्या करना चाहती थी लेकिन अब आप कुछ नहीं कर सकती अब हमेशा यहीं रहोगी जब तक आपकी मौत नहीं हो जाती जस तरह आपने मेरी बहन को उन कुछ महीनों तक कैद करके रखा था अब आप अपनी मौत के आने तक यहां कैद रहोगी जैसे ही केट के अगरवाल ने वीरा की बात सुनी उन्होंने चल लाते होगा हम यहां नहीं रहेंगे हमें छोड़ो हम उत्राखंड की चीफ मिनस्टर है तुम हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकती हमें जाने दो वीरा ने केद के अगरवाल की बातों को इग्नोर किया और वहां से जाते होगा यह सब आपको इस जेल से भागने से पहले सोचना चाहिए था वैसे भी अब वहां हर कोई आपको एक ऐसा इंसान समझ रहा है जो भाग चुकी है और जिसका कोई पता नहीं है कोई भी आपको ढूणने की कोशिश नहीं करेगा इसलिए चिंता मत कीजिए और आराम से इस गैद में रही है ओम एक काम करना आज इनकी जंजीरे एक खोल देना इस बात को सुनते ही जैसे केट के गरवाल का दिल शान्त हो गया और जैसे ही उन्होंने वीरा की आगे की बात सुनी उनका दिल वापस धंडा पड़ गया वीरा ने कहा उन्हें कुरसी से बांदो और उन पर हर एक घंटे में एक पानी की बाल्टी डालो कुछ दिनों तक ऐसा खरो उसके बाद मैं बताती हूँ कि आगे क्या करना है इतने चैन से तो मैं इस केट के गरवाल को नहीं रहने दूँगी जिसके कारण मेरी बहन को उस खतरनाक जंगल में सर्वाइफ करना पड़ा था ये कहते हुए वीरा वहां से चली गई और उसके साथ रोई भी चला गया इधर वीहान के घर रावी ब्रेकफास्ट टेबल पर बैखी थी और अपना खाना खा रही थी सिम्रन अर्ने को बोतल से दूद पिला रही थी और उसके साथ खेल रही थी रावी का मन खाना खाने में नहीं लग रहा था पर सूरज ने उससे फोन करके काफी घुसे में कहा था कि अगर उसने खाना नहीं खाया तो वो खुद वहां आकर उसे खाना खिलाएगा इसलिए रावी चुपचाप अपना खाना खा रही थी वहां मौचूद नौकरों ने रावी के लिए बहुत अच्छा खाना बनाया था इसलिए रावी को वो खाना इतना बुरा भी नहीं लग रहा था इसलिए रावी सोच रही थी कि उसे क्या करना चाहिए पहले रावी ने सोचा कि वो जॉब कर सकती थी लेकिन उसे याद आया कि वो अपने किसी भी डॉक्युम concludes को साथ नहीं लाई थी हालाकि वो डिजिटल डॉक्युमेट ओनलाइन निकाल सकती थी पर वो RV Corporation की CEO थी और उसे जॉब देने की हिम्मत कौन कर सकता था ये सोचते हुए रावी ने एक लंबी सांस ली तब ही रावी का फोन अचानक से बजा रावी ने अपने फोन की तरफ देखा एक अंजान नंबर से उसे मेसेज आया था रावी ने मेसेज कोला, मेसेज में लिखा था हेलो रावी माम, मैं मिश्री, आपकी सेकेटरी आप काफी समय से ओफिस नहीं आई है इसलिए आपका काम पेंडिंग बढ़ा है क्या आप वापस ओफिस जॉइन कर सकती है रावी ने गहरी सांस ली वो जानती थी कि उसके दहरादून आते ही उसकी बहन उसके बारे में सब कुछ बता कर लेगी पर रावी ने नहीं सोचा था कि ये सब इतनी जल्दी होगा रावी ने मेसेज किया ठीक है मुझे टाइम बता, मिश्री ने मेसेज किया आप कल से ओफिस जॉइन कर सकती है वैसे भी आजकल वीरा मैम ओफिस ज्यादा नहीं आती है इसलिए काम काफी ज्यादा भड़ गया है रावी ने कुछ नहीं रिखा और चुपचा फोन बंद करके बैठ गई रावी ने सिमरन की तरफ देखा और अपनी सारी जरूरतों को भी पूरा कर सकेगी ये सोचते हुए रावी ने एक लंबी सास ली वो वापस अपनी पुरानी जिंदगी में लोटने वाली थी पर एक नई रावी बन कर एक चुलबुली लड़की नहीं बलकि एक इनसान बन कर क्योंकि रावी ने इस जिंदगी से काफी सारे सबक सीख लिये थे रावी ने का सिमरन कल से मुझे ऑफिस जाना है क्या तुम अकेले अरने का ख्याल रख लोगी सिमरन ने बिना किसी जिजग के हां में सर हिलाया और गा येस माम, मैं अढ़ने का ख्याल रखूंगी, आप चिंता मत कीजिए, अगर कोई परिशानी हुई, तो मैं आपको फोन कर दूँगी रावी ने हाँ में सर हिलाया और का, सिमरन, अगर तुम नहीं होती, तो मैं क्या करती ये सुनकर सिमरन ने का, ऐसा मत कहिए माम, अगर मुझे ये नौकरी नहीं मिली होती, तो मैं नहीं जानती कि मैं क्या कर रही होती, मेरे लिए ये नौकरी बहुत जरूरी है रावी नहीं जानती थी सिम्रन को सूरज कहां से लाया था इसलिए उसे कभी भी सिम्रन की लाइफ के बारे में कुछ नहीं पता था रावी ने कहा तुम ऐसा क्यों कह रही हो सिम्रन एक कड़वाध भरी मुस्कान के साथ कहती है मैं पहले एक नर्स की जॉब करती थी मेरा एक बहुत बड़ा परिवार था पर वहाँ मुझे कोई पसंद नहीं करता था क्योंकि मैं अडॉक्टर थी मेरी एक सिस्टर उसी हॉस्पिटल में डॉक्टर थी एक दिन एक लेडी की इमर्जिंसी डिलिवरी होने वाली थी और हॉस्पिटल में किसी के ना होने के कारण मैं मेरी सिस्टर चोकी डॉक्टर थी उसने डिलिवरी करने का फैसला लिया मैं उसे असिस्ट कर रही थी डिलिवरी के दौरान मेरी सिस्टर से कोई गलती हो गई जिस कारण वो लेडी और उनका बच्चा नहीं रहे और इसका इलजाम मेरी सिस्टर ने मुझे लगा दिया जिस कारण मेरी फैमिली ने मुझे घर से निकाल दिया था और मैं कई दिनों तक सड़क पर रही थी एक दिन सूरज सर ने मुझे देखा और मुझे से बात की तम मैंने उने उने बताया कि मैं एक नर्स थी और उसी दिन सूरज सर मुझे अपने साथ घर ले आए थे और उन्होंने मुझे बताया था कि मुझे एक छोटे बच्चे का ख्याल रखना है मुझे अपने घर पर छोड़ने के बाद सूरज सर वहां से चले गए थे और फिर अगली बार जब वो लोटे थे तो उनके साथ आप और अर्ने थे रावी ने सोचा सूरज को पहले से कैसे पता था कि रावी उसे मिल जाएगी और रावी का एक बेबी होगा रावी को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे उसे सूरज का कैरेक्टर कभी समझ नहीं आता था वो बहुत ज्यादा शांद, बहुत ज्यादा डेंश्रिस, बहुत ज्यादा मिस्ट्रियस और बहुत ज्यादा केरिंग था पर उसकी रियल परस्टनालिटी क्या थी रावी आज तक ये समझ नहीं आया था रावी ने एक लंबी सांस लेते हुए गा ये तो अच्छी बात है, तो तुम हमेशा मेरे साथ ही रहना, जब अरने बड़ा हो जाएगा, तब मैं तुम्हें एक अच्छी सी जॉब दूगी, जिसके बाद तुम मेरे साथ ही काम कर सकती हो, मेरे एक अंकल है जिनका बहुत बढ़ा होस्पिटल है, तुम उनके फीचर्स के कारण 21 साल से ज्यादा की नहीं लगती थी, सिमरन ने रावी की बातों को ज्यादा सीरियसली नहीं लिया, और हसते होए गा, मैम आप जैसा कहेंगे, मैं वैसा करूँगी, अगर आप मेरी हेल्प करेंगी, तो मुझे बहुत खुशी होगी, सिमरन ने ये बात क ये तो आसानी से दी थी, लेकिन वो नहीं जानती थी, कि आगे चलकर यही बाते उसके लिए सबसे ज्यादा माइने देने वाली थी, सिमरन और रावी बाते कर ही रही थे, कि एक मिलिटरी यूनिफॉर्म पहना इंसान घर में दाखिल हुआ, रावी ने जब अपना सर उठ आनना कि तुम कैसे हो, क्या किसी को कभी नहीं पता चल पाएगा कि केदकी जी कहां गई, क्या होगा जब रावी इतने समय बाद आरवी कॉर्परेशन जाएगी, और ऐसा क्या होने वाला था, सिमरन के साथ?